आज़ाद भारत के पहले मतदाता, Independent India's first voter Shyam Sharan Negi has recently passed away. हाल ही में इनका निधन हो गया है, ये 106 साल के थे। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर डिस्ट्रिक्ट, किन्नौर प्लेस से ये बिलोंग करते थे और इन्होंने सबसे पहले इंडिपेंडेंट इंडिया को अपना वोट दिया था, अपना वोट कास्ट किया था। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, किन्नौर के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर आबिद हुसैन ने ये कहा है कि हम इनके जो लास्ट राइट्स हैं उनके लिए बहुत अच्छा अरेंजमेंट कर रखा है और बैंड वगैरह से इनको ऑनर कर कर इनका लास्ट राइट्स जो हैं वो परफॉर्म करे जाएंगे। तो इनको एक बहुत ही क्या बोलते हैं कि बहुत इज़्ज़त से और बहुत ऑनर के साथ इनको गुड बाय किया जाएगा। जानते हैं इनके बारे में, ये पढ़े लिखे थे, he was educated, he was a school teacher, जो कि फर्स्ट जुलाई 1917 में इनका जन्म हुआ था। ये स्कूल टीचर थे। इन्होंने सबसे पहले अपना वोट जो है वो 1951 में कास्ट किया था, 25 अक्टूबर में। अच्छा, 1952 में इलेक्शंस होने थे, बट हिमाचल प्रदेश वाला जो जो हिली एरिया होता है, माउंटेनियस रीजन है, वहाँ पर क्या होता है कि दिसंबर, जनवरी, फरवरी बड़े ही ज़्यादा नाजुक से रहते हैं। क्यों? क्योंकि स्नोफॉल हो जाता है, वेदर कंडीशन बहुत ज़्यादा हार्श हो जाती है, तो वहाँ पर इलेक्शंस कंडक्ट कराना उस टाइम पे पॉसिबल नहीं था। इसी वजह से कुछ टाइम पहले ही इलेक्शंस कंडक्ट करवा लिए गए थे। तो श्याम शरण नेगी जो थे वो सबसे पहले ऐसे मतदाता थे जिन्होंने कि अपना वोट जो है वो कास्ट किया था 1951 में। उनको सनम रे फीचर, जो सनम रे फिल्म है उनमें भी फीचर किया गया था। अब हम जानते हैं इंडिपेंडेंट इंडिया के सबसे पहले इलेक्शन के बारे में। तो बच्चों ये इलेक्शन कंडक्ट करवाए गए थे 25 अक्टूबर से लेकर 1952, 25 अक्टूबर 1951 से लेकर 21 फरवरी 1952 तक, लगभग लगभग 6-7 महीने ये इलेक्शंस जो है वो चले थे। इतने ज़्यादा क्यों, इतना टाइम क्यों लगा? क्योंकि इंडिया जो है, इंडिया का जोग्राफिकल एरिया बहुत बड़ा है, पॉपुलेशन बहुत बड़ी है, तो उसको कंडक्ट कराने में तो टाइम तो लगेगा ही। तो जो फर्स्ट इलेक्शन ये थे, first Lok Sabha election after our independence. हमें इंडिपेंडेंस जो है वो 1947 में ही मिल गई थी, लेकिन 1947 के बाद जो है इलेक्शंस हुए थे 1952 में। क्यों? क्योंकि हमने कॉन्स्टिट्यूशन ही अपना अडॉप्ट किया था। 1951 में इलेक्शन स्टार्ट हो गए थे, वोटिंग स्टार्ट हो गई थी ना, तो क्योंकि हमने अपना इलेक्शंस ही, जो हमने अपना कॉन्स्टिट्यूशन है वो ही अडॉप्ट किया था, 1949 में जाकर बना था, फिर हमने अडॉप्ट किया था, बट हमने उसको it was it came into force on 1950 26 जनवरी। तो जब हम अपना जो जब हम अपना रिपब्लिक डे मनाते 26 जनवरी 1950 में इन्होंने अपना जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसको अडॉप्ट किया था। ठीक है बच्चों, समझ में आया कि फर्स्ट इलेक्शंस कब हुए थे? 1951 में, है ना। और जो वोटिंग थी वो 1951 में सबसे पहले सबसे पहले person to cast the vote was Shyam Sharan Negi.
नाउ अब हम जानते हैं लोकसभा सीट्स के बारे में। उस टाइम पे लोकसभा सीट्स थी 489। लोकसभा इलेक्शंस क्यों इंपॉर्टेंट होते हैं बच्चों? जो लोकसभा में जो भी पार्टी मेजॉरिटी में होती है ना, उस पार्टी से देश के प्राइम मिनिस्टर चूज़ करे जाते हैं, पीएम। तो इस वजह से बहुत इंपॉर्टेंट थी। इलेक्शंस कंडक्ट करवाए गए तब जो एलिजिबल वोटर्स थे ना उस टाइम पे one hundred and thirty one hundred and seventy three million people ऐसे थे इंडिया के जो कि एलिजिबल थे वोट कास्ट करने के लिए। तो अब इतने ज़्यादा पॉपुलेशन में एलिजिबल वोटर्स हैं तो वोटर्स भी बहुत भारी मात्रा में आने वाले हैं और उस टाइम पर इतने बड़ी पॉपुलेशन के लिए, इतने सारे वोटर्स के लिए इलेक्शंस जो है, इन इतने सारे वोट, इतने सारे वोटर्स ने कभी भी अपना जो वोट है वो कास्ट नहीं किया था। तो ये, ये दुनिया के सबसे, उस टाइम के सबसे लार्जेस्ट इलेक्शंस थे जहाँ पर इतने सारे लोगों ने वोट कास्ट किया था। जब रिज़ल्ट आया तब पता चला कि इंडियन नेशनल कांग्रेस आईएनसी ने 364 सीट्स जीतकर बहुमत हासिल करी। देवन और उनकी पार्टी में से प्राइम मिनिस्टर बनते हैं जवाहरलाल नेहरू। ये सबसे पहले प्रधानमंत्री बनते हैं डेमोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक इंडिया के, इंडिपेंडेंट इंडिया के थ्रू इलेक्शंस, ठीक है, democratically elected prime minister. And ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन्होंने ही, सिर्फ आईएनसी ही और एक आधी पार्टी ने ही इलेक्शन कंटेस्ट कर, इलेक्शन में कम्पीट किया था। 53 पार्टीज़ थी, 533 इंडिपेंडेंट पीपल थे, इंडिपेंडेंट कंटेस्टेंट थे और सीट्स थी 489। इनको चैलेंज करने के लिए बहुत सारी पार्टीज़ ने पार्टिसिपेट किया था, जैसे कि श्याम प्रसाद मुखर्जी की पार्टी जन संघ, जो कि उन्होंने 1951 में फॉर्म करी थी। डॉक्टर बी आर अंबेडकर की पार्टी शेड्यूल कास्ट फेडरेशन, जिसको कि बाद में रिपब्लिकन पार्टी भी नाम दे दिया गया था, उसको रीनेम कर दिया गया था as a Republican party. Kisan Mazdoor प्रशा, प्रजा परिषद, ये पार्टी थी आचार्य कृपलानी जी की। सोशलिस्ट पार्टी फॉर्म करी थी राम मनोहर लोहिया एंड जयप्रकाश नारायण की लीडरशिप में सोशलिस्ट पार्टी थी। Then communist party of India, इतनी सारी पार्टीज जो थी उस टाइम पे एग्जिस्ट कर रही थी, उस टाइम पे इन्होंने इलेक्शंस में पार्टिसिपेट किया था। Though at that time they were not able to challenge the supremacy of, they were not able to win over the supremacy of INC, but they challenged it. Lok Sabha के अब इलेक्शंस हो गए तो लोकसभा के स्पीकर का भी नाम सुनते हैं। लोकसभा के जो फर्स्ट स्पीकर थे वो थे गणेश वासुदेव माल मवलांकर, और इन्होंने जो फर्स्ट लोकसभा, जो फर्स्ट लोकसभा जो सीटिंग थी बच्चों, वो उसमें टोटल 677 सीटिंग्स थी एंड आवर्स में अगर हम काउंट करें तो 3784 आवर्स, आज तक की सबसे ज़्यादा सिटिंग आवर्स जो हैं वो उस टाइम के लोकसभा में, जो फर्स्ट लोकसभा का पूरा टेन्योर था उस टाइम पे उसके इतने सा, इतने ज़्यादा सीटिंग आवर्स थे जो कि आज तक भी नहीं है। So they were the, it was the, it is the highest recorded count of number of seating hours of Lok Sabha.
और लोकसभा का जो फुल टर्म था that was from April 17 से लेकर अप्रैल अप्रैल 17 1952 से लेकर अप्रैल 4 1957। कितने साल का? फाइव इयर्स का, क्योंकि एक इलेक्शंस के बाद पाँच साल तक, पाँच साल के बाद लोकसभा के इलेक्शंस होते हैं ना, हर पाँच पाँच साल में, तभी तो प्राइम मिनिस्टर चेंज होते हैं। तो उनके जो सीटिंग थी वो थी सेवनटीन अप्रैल से लेकर सेवनटीन अप्रैल 1952 से लेकर सेवन फोर्थ अप्रैल 1957। अच्छा, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो हमारी वोटिंग राइट होती है ना बच्चों, वोटिंग राइट, ठीक है, तो voting is a legal right, not a constitutional right. ये कोई हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट या फिर फंडामेंटल राइट जो है वो नहीं है, ये है हमारा लीगल राइट। आर्टिकल 360, आर्टिकल 326, 326 ये बताता है कि जो वोटिंग एज है, ठीक है, वोटिंग एज इज़ 18 इयर्स, ठीक है, पहले वोटिंग एज 21 इयर्स थी, but by the sixty first amendment act voting age जो थी वो ट्वेंटी, पहले 21 इयर्स थी, after the sixty first amendment act voting age जो है वो 18 इयर्स हुई, कम कर दी गई तीन साल। और आर्टिकल two hundred and twenty, three hundred and twenty six ये बताता है कि एज जो है वो 18 इयर्स है, 18 इयर्स के बाद आप वोट कास्ट कर सकते हो, बट कहीं भी कॉन्स्टिट्यूशन में ये नहीं लिखा जाता that every person has to cast the vote या every person has the right to cast the vote, ऐसा कहीं पे भी हमें कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं नहीं दिया जाता है। जो ये राइट टू वोट है ये एक लीगल, लीगल राइट है, it is not a constitution right और फंडामेंटल राइट। लीगल राइट्स जो है वो ऑर्डिनरी लॉज के द्वारा प्रोटेक्ट करे जाते हैं और कॉन्स्टिट्यूशन और फंडामेंटल राइट्स का, राइट्स का जो प्रोटेक्शन होता है और गारंटी होती है वो, वो कॉन्स्टिट्यूशन लेता है। ठीक है बच्चों, so that's all for this video. I hope you guys like the video. Kindly like, share, comment and subscribe to our channel. Join our Telegram channel for the latest job vacancy updates, current affair PDFs and exam related content. Thank you everyone.